ओम साइराम सभी के लिए आज के संदेश में सिरडी वाले साइं बाबा ने अपने सभी भक्तों से कहा है उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक, सेर, सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रिये दोस्तों मेरे चैनल को लाइक, सेर, सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद आपका आपका दिन सुफ़ो आज के संदेश में बाबा अपने सभी भक्तों से कह रहे है मेरे बच्चों एहंकार, एहंकारी मनुस्य एहंकारी मनुस्य को कभी मेरे रूप के दर्शन नहीं हो सकते वो मनुस्य कभी मेरे स्वरूप के दर्शन कर ही नहीं सकता जिस व्यक्ति के अंदर एहंकार आ जाता है एहंकार सर्व प्रथम उसके ज्यान को नश्ट कर देता है मेरे बच्चों जिस मनुस्य का ग्यान नश्ट हो जाता है वो मनुस्य अग्यानी हो जाता है उसे कोई ग्यान नहीं हो तो वो अग्यानी हो जाता है और अग्यानी मनुस्य के अंदर कभी इंसानियत नहीं होती अग्यानी मनुस्य के अंदर इंसानियत नहीं होती और जिस व्यक्ति के अंदर इंसानियत नहीं होती मेरे बच्चो वो इंसान नहीं हो सकता मैं कहूं तो मेरे बच्चो जहां तक है कि एहंकार मनुस्य को खुद मनुस्य को एहंकार खुद की ही नजरों में उचा उठाता है किसी को कुछ पता हो या नहीं हो लेकिन वो इनसान अपने एहंकार के कारण अपने आपको बहुत बलसाली और सक्तिसाली समझने लग जाता है वो एक दिन भगवान को भी चिनोती देने लग जाता है कि मैं ही सब कुछ हूँ मैं ही इस प्रत्वी पर सबसे अनोखा प्राणी हो जहां तक है वो किसी को अपने समान नहीं समझता सबको अपने आपसे छोटा और एक अपने आपको सबसे बड़ा समझने लग जाता है वो जिस व्यक्ति के अंदर एहंकार आ जाता है वो व्यक्ति अपने इस वर से बहुत दूर चला जाता है मेरे बच्छो एहंकारी व्यक्ति को मैं अपनी नजरों में एक मूरक व्यक्ति के समान ही समझता हो और उसके गरतियों को मूरक व्यक्ति के समान ही समझ कर माफ करता रहता हो लेकिन जब उसके एहंकार का घड़ा एक दिन भर जाता है तो उसके एहंकार को भी मैं अपनी ही सक्तियों से नश्ट कर देता हो उसके एहंकार को नश्ट करने के बाद उस व्यक्ति को भी मैं नश्ट ही कर देता हूँ उसे किसी लाइक नहीं छोड़ता मैं कहूं तो मेरे बस्चो मैं उसके बंस तक को भी मिटा देता हूँ क्योंकि मुझे एक क्रोध पसंद है लेकिन एहंकार बिलकुल भी नहीं पसंद मुझे मुझे प्यार पसंद है लेकिन दुस्मानाई बिलकुल भी नहीं है पसंद मुझे मेरे बच्चो तुम एक दूसरे से प्यार करो मिलकर रहो मुझे बहुत अच्छा लगेगा तुम लड़ाई जगडे हर रोज की तरह हर रोज करोगे तो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा मेरे बच्चो मैं जानता हूँ मेरे बच्चो इस दुनिया में रहते हो तुम और इस दुनिया में रहने के लिए कभी प्यार भी करना पड़ता है तो कभी जगडे भी करने पड़ते हैं ऐसा नहीं है मेरे बच्चो की प्यार से ही यहां दुनिया में रह लोगे प्यार से ही सब को मना लोगे किसी को किसी तरीके से तो किसी को किसी तरीके से मनाया जाता है यहां पर हाँ मैंने ये सच कहा है मेरे बच्चो कि इस दुनिया में रहने के लिए किसी से प्यार तो किसी से जगड़ा करना पड़ता है लेकिन मैंने ये तो नहीं कहाना कि हर एक का फैसला तुम खुद करोगे अब तुम इतने बड़े खुद हो चुके हो कि हर एक बात का फैसला तुम खुद करने लगे हो वैसे कहते हो हम सिरडी वाले के भक्त बन चुके हैं और फैसला खुद करने लगे हो तो क्या तुमने कभी आकर किसी की दो बाते सुनकर मुझे आके बताया है कहा है मुझसे बाबा मेरे साथ ऐसा हुआ अब तू जाने तेरा काम मुझे न्याय दिला देना लेकिन अब तो तुम इतने बड़े हो गए You कि फैसला खुद ही कर लेते हो मैं देखता रहता हूँ कि मेरा भग तब आहेगा मेरे पास मेरा भग तो आएगा मेरे पास लेकिन मेरा भग तो इतना बड़ा हो चुका है तो वो कोट का चेरी काट का घर भी आ चुका है फैसला कर लिया है उसने उसके पक्ष में हो या उसके विप्रीध हो उससे इसे कोई मतलब नहीं है लेकिन फैसला वो खुद ही करेगा अपना अगर वो फैसले के लिए मेरे पास आएगा तो मेरे पास उसे सर जुका के नजरे जुका के बात करनी होगी और वो नजरे इसलिए नहीं जुकाएगा क्योंकि उसका एहंकार कम हो जाएगा जिस व्यक्ति का एहनकार कम हो जाएगा तो वो एहनकारी व्यक्ति कैसे कहलाएगा मेरे बच्चो मैं कहूं तो मेरे बच्चो इस मृत्तु लोग पर तरह तरह के प्राड़ी हैं कोई किसी भी स्वरूप में हैं तो कोई किसी भी स्वरूप में हैं कोई किस भासा में बात करता है तो कोई किस भासा में बात करता है कोई इसारों को समझता है तो कोई इसारों से समझता है मैं ज़्यादा पुरानी बात नहीं मेरे बच्चों मैं तुम्हें दो दिन पहले की ही बात बताता हूँ एक मेरा भक्त है वो मुझे सच्चा प्यार करता है वो सच में ही मुझे सच्चा प्यार करता है सुभा सुभा वो मेरे पास आया था मेरी पूजा अर्चना करके गया था जब वो काम के लिए निगला था तो वहां जाके उसका काम वो बन गया था जिस भी काम के लिए वो घर से गया था वो पैसे लेने किसी से अपने पैसे लेने के लिए घर से पैसे तो उसे वहाँ पे मिल जाते हैं और वहाँ से पैसे लेकर वो घर के लिए रवाना हो जाता है जैसे ही उसे पैसे मिलते हैं वो मेरा इतना बार बार धन्यवाद करता है हर सांस पर मेरा ही इसमरण करता हुआ आता है वो अपने मन ही मन मेरा इसमरण करते हुआ आता है और साइं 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 बजते हुए आता है वो अचानक रास्ते में उसके साथ एक घटना घटे थोती है मेरे बच्चो उस घटना में उसके सारे पैसे खो जाते हैं उसकी जेव से निकल जाते हैं वो पैसो के बियोग में इतना पागल सा हो गया था कि जहां मेरा जिस पल वो धन्यवाद कर रहा था उसी पल वो मुझे गालिया देने लगा था जब वो मुझे गालिया देने लगा था मुझे बहुत थसी आने लगी उसको देख कर मैं तो सोचता था कि ये मुझे से प्यार करता है लेकिन उस पल मुझे महसूस हुआ था कि ये पैसे से प्यार करता है अगर ये मुझे से प्यार करता था अगर ये मुझे से प्यार करता होता तो पैसे के खोने पर मुझे मुझे अब सब नहीं बोलता ये और पैसे के मिलने पर मुझे से बार बार मेरा धन्यवाद नहीं करता मेरे बच्चों ये मैं समझ गया कि मुझसे नहीं पैसे से प्यार करता है मैंने लेकिन फिर भी उसकी बात है ऐसे ही डाल दे वो यही मुझे अब सब्द बोलते बोलते घर आ गया और अचानक जैसे ही घर पर वो बैठा एक पीछे से उसके एक वेक्ति आया और बोला भाई साब आपका पर्स मुझे राज्टे में मिला था जैसे ही उसका पर्स दिया वो फिर मेरा धन्यवाद करने लगा बाबा आपका धन्यवाद फिर मैंने सोचा यह वास्त्विक्ता मेही मुझे पैसे से प्यार करता है तो मैंने सोचा क्यों ना मैं ऐसे आजमा ना चाहूं मैंने उसकी परिक्षाएं लेनी चालू करती मेरे बच्चो जो तुम कहते हो ना मुझसे की परिक्षाएं क्यों लेते हो बबा बस यही कारण होता है मेरे बच्चो कि मुझे परिक्षाएं तुमारी लेनी होती है तुम न जाने किस एक दुख वाला और एक सुख वाला है अगर जिस पल तुम सुख वाले पहलू में बैठ जाते हो तो तुम बहुत खुस होते और फूले नहीं समाते हो बार-बार मेरा भी धन्यवाद करते और प्रते एक इंसान को तुम एक अच्छी नजर से भी देखने लग जाते हो दुख वाला पहलो आने लगता है वहीं पर मेरे बच्चो तुमारा मन दिल और दिमाग और बुद्धी इतनी चिर्च्छी हो जाती है और तुमारा मन इतना असान हो जाता है उस पल वहां मैं नहीं समझ पाता हूँ मेरे बच्चो कि तुम वहां दुख से प्यार करते हो या स सुख मैं कभी वास नहीं कर सकता क्योंकि मेरे बच्चों जहां मैं होता हूँ वहां सुख नहीं होता और जहां सुख होता है वहां मैं नहीं होता मेरे बच्चों मैंने सिर्फ ये जो सुख बनाया है वो सिर्फ और सिर्फ तुमारे लिए बनाया है मैंने इस सुख को कभी नहीं चखा है मेरे बच्छो और नहीं मैं कभी चखूंगा मैं सुख से इतना दूर रहता हूँ मेरे बच्छो जितना तुम दुखों से दूर रहना चाहते हो मैं कभी नहीं आना चाहता इन सुखों की परच्छाईयों को भी नहीं देखना चाहता मैं तो हमेशा दुख में ही रहना चाहता हूँ और वहीं पर रहूँगा मेरे बच्चो जहां दुख होगा या कोई दुखी इनसान होगा वहीं तुम मुझे याद करना मैं आवस्से ही बहुत जल्द प्रकट हो जाऊँगा मेरे बच्चो क्योंकि मैं मुसीवतों में और दुखों में और दुख्यारों में ही वास करता हूँ मैंने बार बार अपने भक्तों को समझाया था कि मेरे बच्चों मैं सिर्फ दुख में रहता हूँ मुझे दुख ही पसंद है लेकिन कुछ भक्त मेरे मुझे सुख में ढूडते हैं सुख में मेरे नाम का इस्मरण करते हैं और दुख में मुझे भूल जाते हैं और कुछ भक्त मेरे ऐसे हैं जो मुझे तुख में इसमरण करते हैं और सुख में भूल जाते हैं ये दुनिया अजीब और गरीब नमूनों से भरी हुई है मेरे बच्चो यहां तुम भी एक नमूना बनकर मत रहो मेरे बच्चो मुझे समझो मेरी सक्तियों को समझो इस्वर पर विश्वास रखो एक दिन तुमारी जिन्दगी में अवस्य ही ऐसा आएगा जो तुमारी सौपन है जो तुमारी इक्षा है वो प्रतेक इक्षा पूर्ण हो जाएगे उस दिन अब ये तो नहीं है मेरे बच्चों कि जब तक तुमारी इक्षा पूर्ण नहीं होगी तब तक तो मुझे पर आस्ता और विश्वास नहीं बनाओगे तब तक मेरी भक्ती नहीं करोगे कुछ भक्त मेरे सोचते हैं कि बाबा ये हमारी इक्षा पूर्ण हो जाएगी तो मैं तुमारी भक्ती करोंगा और उनकी जब इक्षा को मैंने देखा तो उनकी इक्षा थी किसी की साधी की, किसी की धंदौलत की किसी की पैसे की इक्षा थी मुझसे के पैसा मिल जाए तो किसी की जोरू और जमीन की इक्षा थी मैं सोच में पढ़ गया मेरे बच्चे मुझसे इन चीजों के लिए मेरे पास आएंगे अगर मैं इनको ये सब चीजे दूँगा तभी है मेरे पास आएंगे अन्ने तम मुझे छोड़ देंगे फिर मैंने सोचा कोई नहीं यह बच्चे हैं मैंने उनकी सारी ख्वाई से पूरी कर दे किसी को घर तो किसी को जमीन तो किसी को जोरू किसी को धन दोलत मैंने हर एक को सब कुछ दे दी अपने पास कुछ नहीं रखा मैंने सब को सब कुछ दे दिया मैंने मैंने सोचा अभी मेरे पास आ जाएंगे मेरी भक्ती करेंगे मैं उनकी और हर पल नहारता रहा जब काफी समय हो गया उनकी और नहारते नहारते तो मैंने देखा कि हाँ ये मेरे बच्चा मेरी बक्ती करने आएंगे लेकिन जब मैंने देखा था उनकी तरफ जिस जिसको मैंने जो जो चीज दी थी वो उसी में बैस्त था मुझे फिर भी भूल गया वो पहले तो मेरा नाम हर पल रटता रहता था लेता भी रहता था लेकिन जब से मैंने उसकी हरिक्षा पूंद की है तब से तो मुझे बिल्कुल ही भूल गया है वो कहने लगा है अब तो कौन साई कहां का साई कहीं भगवान भगवान नहीं है क्या जब मैंने दुख झहले ते तब भगवान क्यूं नहीं आये थे अगर भगवान नाम की कोई चीज होती तो मुझे दुखों से उस पल बचा लेती और फिर वो उसी पल एक ऐसी सर्थ रख दिता है भगवान से और वो कहने लगता है गा अगर भगवान है तो मुझे इतना रहिस और इतना अमीर बना दे है मेरे बच्चो मैं उसकी उस पल एक्षा तो कर सकता हूँ लेकिन कुछ नियमों से मैं भी तो बंधा हुआ हूँ ना मेरे बच्चो ये स्रष्टी ही समझ स्रष्टी ही मेरी है और समझ स्रष्टी ही अगर यही बोले तो मैं क्या समझ सरश्टी को एक धन्वान मना दूँगा सब को सुखी सुख दूँगा दुख किसी को नहीं दूँगा मेरे बच्चो मेरे लिए तो मेरे बच्चो तुम दोनों ही बराबर हो एक तो भक्ती करने वाला और एक भक्ती ना करने वाला मैं दोनों को ही समान नजरों से देखता हूँ वसफार कितना है कि तुम मेरी भक्ती करके अपना अगला जीवन सुधार रहे हो और वो मेरी भक्ती नहीं करके अगला जीवन भी अपना बिगाड रहा है वो वसफार कितना है कुछ मेरे बच्चे तो यह भी सोचते हैं मेरे बच्चों की हम जब भक्ती नहीं करते थे तो अब कितने खुष थे और आज भक्ती करने लगे हैं तो कितने दुखी होने लगे हैं एक वो है हमारा पड़ोसी जो कभी भक्ती नहीं करता वो आजवी कितना सुखी है और हम हर रोज बावा के सामने घंटी बजाते हैं लेकिन आजवी हम दुखी के दुखी ही है वो व्यक्ति कभी भगवान का नाम नहीं लेता, कभी मंदिर नहीं जाता, कभी मस्जिद नहीं जाता और वो आजवी इतना सुखी है सुखों के पहाड हैं उसके पास किसी भी चीज की कोई कमी नहीं है मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ मेरे बच्चो क्या तुम अग्यानता का सिकार क्यों बनना चाहते हो जो व्यक्ति मेरा नाम नहीं लेता वो कैसे सुखी रह सकता है क्या ऐसा कहीं हो सकता है कि जो व्यक्ति मेरा नाम नहीं जप रहा हो वो सुखी होगा वो कभी सुखी नहीं होगा मेरे बच्चो और जो उसे इस पल जो सुख मिल रहे हैं न वो उसके पिछले कर्मों का फल है मेरे बच्चो पिछले कर्मों का फल वो भोग रहा है चाहे उस फल में उसे सुख मिले या दुख मिले मैं तु मेरे बच्चों जैसे तैसे तुम्हें एक सच्छी भक्ती की रहा पर लेके आया था और तुम अग्यानता का पलपल सिकार होते जा रहे और कह रहे हो मुझसे की वो हमारा पड़सी एक पलबत्ती नहीं करता और आज उसके पास हर एक सुख है हर एक दुनिया की खुशी उसके चरणों को चूमती है क्या कहीं ऐसा हो सकता है मेरे बच्चों कभी नहीं ऐसा हो सकता वो जो भोग रहा है सिर्फ पिछले जन्मों का करम भोग रहा है उस करम में उसे सुख मिले या दुख ये मेरी ही मर्ची है मेरे बच्चों जैसा तुम करोगे वैसा ही पाओगे मुझसे क्योंकि मेरे बच्चों ये अच्छी भली बाती तुम जानते हो अगर तुम आज आम का पेड लगाओगे न तो उस पर आम ही आएंगे कुछ और नहीं आ सकता मेरे बच्चो कभी नहीं आ सकता मैं तुमसे ही पूछना चाहता हूँ मेरे बच्चो क्या कभी कड़ी चीज मीठी हो सकती है क्या परन्तो मीठी चीज कड़ी जरूर हो सकती है लेकिन कड़ी चीज कभी मीठी नहीं हो सकती मेरे बच्चो बुरे का फल बुरा ही होता है और अच्छाई का फल अच्छा ही होता है मेरे बच्चो वो फल तुम्हें आज मिले या कल जब भी मिलेगा अच्छे का अच्छा और बुरे का बुर्या ही फल मिलेगा तुम्हें ओम साहिराम सभी के लिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को कृपए सब्सक्राइब जरूर करें ओम साहिराम सभी के लिए